So guys, welcome back to another comparison video और ये जो comparison video है ना वो काफी ज़्यदा हट के होने वाली है यूँकि इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Moto G54 vs Samsung M34 5G Samsung को भी लोग अभी भूले नहीं है M34 5G जो है वो उस smartphone से भी comparison चाहते हैं काफी सारे comments में पास आये थे कि Moto G54 को हम जो है इन मैंसे कौन सा phone buy करें राइट या फिर Samsung का M34 buy करें या फिर G54 तो चलिए आगे वीडियो में लाश्ट तक आपको पता चली जाएगा इससे पहले आपने अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किया या फिर इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं मिल जाती है, 120 Hz का higher refresh rate इसमें आपको मिल जाता है Samsung M34 5G की अगर हम बात करें तो इसमें आपको Super AMOLED डिस्पले जोगी 6.5 इंचेस में है और 396 PBI पर वेज़ड़ है 120 Hz का refresh rate मिलता है और 1000 nits brightness मिल जाती है तो भाई डिस्पले में जो है वो क्या ही कहें क्योंकि डिस्पले जो है वो Super AMOLED राइट तो यह बहुत ही अच्छा option आपके लिए हो सकता है डिस्पले में तो बिनर है Samsung M34 5G इसमें तो कोई डाउट नहीं है चलिए बात करते हैं कैमरा की तो कैमरा में dual rear setup मिलता है जोगी 50 MP में है primary camera Moto G54 में 8 MP में ultra wide मिल जाता है जोगी काफी अच्छा option है तो इस तरह से यह आप यहां से अच्छी video recording आप कर सकते है full HD video record आप यहां से कर सकते है Moto G54 से यह हो जाता है camera G54 का चलिए हम देखते है Samsung M34 5G में के मिलता है तो इसमें आपको triple rear setup दिया जाता है जिसमें primary camera 50 MP में है और जो secondary camera है वो ultra wide है जो की 8 MP में दिया है और 2 MP में macro camera दिया है यह बात तो सच है कि इसमें जो camera है वो एकदम perfect triple rear setup दिया ऐसा नहीं है कि macro और depth रख दिया लेकिन ultra wide नहीं दिया है तो मेरी नजर में यह जो यहां पर triple rear setup रखा है वो एकदम perfect है ऐसा ही होना चाहिए था with OIS supported है सबसे चीवात यह भी आपको मिल जाती है तो Samsung M34 5G वो भी OIS supported है जबकि Moto G54 जो है उसमें भी आपको OIS मिल जाता है बात करेंगे एक हम front camera की तो front camera में 16 MB में आपको मिल जाता है Moto G54 में जबकि M34 में जो आपको selfie camera मिलता है या फिर कहेँ तो front camera वो 13 MB मिलता है जहांसे आप full HD video record कर सकते है आभ यहांसी बात नहीं है जो इसका गेमरा है वो selfie camera भी एकदम perfect है M34 5G का जो camera है वो selfie camera भी एकदम perfect है बात करते हैं अगर हम यहाँ पर chipset की, तो chipset वो immediate Dimensity 70-20 मिलता है आपको G54 में जो की Octa-Core processor है और 6NM पर based है, लेकिन बात करूँ M34 5G में तो इसमें आपको Samsung Exynos मिलता है, जो की 1280 है 5NM पर based है, कही न कहीं जो fabrication है वो latest use किया है Samsung ने बले ही चाहें Exynos है, लेकिन जो fabrication है वो 5NM है तो इस तरह से जो chipset है वो दोनों ही एकदम perfect है ऐसा नहीं है कि जो mediatek Dimensity 70-20 है वो बेकार हो जाता है यहाँ पर ऐसा नहीं है, जो Exynos है वो भी अच्छा है बात करें, Samsung M34 5G की तो इसमें आपको बैटरी दिया जाता है वो 6000MH का दिया जाता है जो कि 25W की fast charging को support करता है तो यहाँ पर 25W की fast charging दी गई है तो थोड़ा सा disappointed करता है लेट चार्ज होने में, जबकि Moto G54 जो है, वो इससे कहीं better चार्ज हो जाता है बात करें, अगर हम NFC की तो आपको नहीं मिल जाती है G54 में नहीं मिलती है NFC आपको मिल जाती है M34 5G में तो यह एक अच्छा option है 3.5M का jack आपको मिल जाता है M34 5G में तो इस तरह से यह कुछ हमने इसके specs और कुछ features देखें, तो इस तरह से यह जो है, अब मैं बात करता हूँ कि इनमें से कौन सा फोन perfect है कौन सा फोन आपको buy करना चाहिए क्योंकि अभी भी आपका confusion बना है कि कौन सा फोन buy कर रहा है तो चली अब मैं clear कर देता हूँ तो यहाँ पर अगर आप कोई content watch करना चाहते है या फिर आप ऐसा display में अगर आप चाहते हैं कि बहुत ही अच्छा display आपको चाहिए तो M34 एक बहुत ही अच्छा option हो सकता है उसके साथ ही साथ आपको camera भी एक अच्छा मिल जाएगा जहां से आप 4K video record भी कर सकते हैं तो यह एक अच्छा option हो सकता है display में भी और camera में भी लेकिन अगर मैं बात करूँ कि यहाँ पर कोई gaming phone की राइट तो gaming phone अगर मैं कहूँ तो वो यहाँ पर Moto G54 है क्योंकि इसमें पहली बात तो आपको इतना जदा IPS LCD है और वहाँ पर जो camera है वो 4K V record यहाँ से नहीं कर पाता राइट तो इस तरह से कहीं न कहीं अगर आप यहाँ से gaming करेंगे तो एक अच्छा experience होगा आपको लेकिन battery भी अच्छी मिल जाती है यहाँ पर आपको तो अगर आप gaming के लिए decide करना चाते हैं तो Moto G54 है जबकि Samsung M34 जो है वो आप यहाँ से camera के लिए और display के लिए यूज़ कर सकते हैं बहुत ही अच्छा phone है बैटरी भी आपको अच्छी मिल जाती है तो चलिए इस वीडियो को हम यही पर end करते हैं और आपने कौन सा phone buy करना है comments में ज़रू बताइए so thanks for watching this video